Hello students, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो jamun ka ped हमारे चैप्टर का नाम है, जिसके जो राइटर हैं वो कृष्ण चंद्र जी हैं और ये Chapter 7 है आपका Class 11th Aroh Bhag 1 से, और ये आपकी हिंदी की टेक्स्ट बुक है। तो हम इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर को कवर कर रहे हैं। तो आज जिन क्वेश्चंस को हम अपने इस वीडियो में कवर करेंगे वो हैं आपके सामने। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, कृषि विभाग ने जामुन के पेड़ के नीचे दबे व्यक्ति का मामला बागवानी विभाग को भेजने के लिए क्यों कहा था? क्योंकि फाइल इधर से उधर घूम रही थी, हर विभाग अपनी औपचारिकता को पूरा कर रहा था और फाइल को दूसरे विभाग को सौंप रहा था। तो जब फाइल कृषि विभाग के पास पहुंची तो वो कृषि विभाग ने मामला बागवानी विभाग को भेजने के लिए बोला। तो ऐसा उसने क्यों कहा? तो उत्तर होगा, कृषि विभाग ने जामुन के पेड़ के नीचे दबे व्यक्ति का मामला बागवानी विभाग को भेजने के लिए कहा, क्योंकि कृषि विभाग के अनुसार कृषि विभाग के पास अनाज और खेती से संबंधित मामलों में निर्णय लेने का अधिकार होता है। कृषि विभाग ने कहा कि वो तो केवल और केवल अनाज और खेती से संबंधित मामलों का निर्णय लेते हैं, तो वो इस मामले में कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो वो क्यों नहीं कुछ कर सकते थे इस मामले में? तो उसके पीछे का रीज़न था कि जामुन एक फलदार पेड़ है, इसलिए मामला बागवानी विभाग के अंतर्गत आता है और उन्हें ही इस मामले में फैसला लेना चाहिए। और इसके बाद उन्होंने फाइल बागवानी विभाग को सौंप दी, क्योंकि जामुन का पेड़ जो गिरा था सेक्रेटरीट दफ्तर के लॉन में और उसके नीचे एक आदमी दब, दब गया था और वो वहीं दबा हुआ था, तो उसको निकालने के लिए मामले की जद्दोजहद चल रही थी। तो कृषि विभाग ने ये बहाना लगाया कि वो तो केवल और केवल फसलों का, खेती-बाड़ी का, अनाज आदि का ब्यौरा रखते हैं और जामुन का पेड़ जो है एक फलदार वृक्ष है और फलदार वृक्ष होने के नाते जो मामला है इसका मामला बागवानी विभाग के अंतर्गत आता है, इसलिए उन्होंने फाइल को बागवानी विभाग के पास भेज दिया कि वो इस मामले पर कार्रवाई करे। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जामुन के पेड़ के नीचे दबा हुआ व्यक्ति जब कविता बोलता है तब उसके बाद क्या कार्रवाई होती है? क्योंकि जामुन के पेड़ के नीचे जो व्यक्ति दबा है वो तिल तिल मौत के मुंह में जा रहा है और उसे पता है कि कोई उसे नहीं निकालेगा, क्योंकि सरकारी विभाग की औपचारिकताओं को शायद वो कहीं ना कहीं जानता था और उसे लगा कि अब वो बिल्कुल नहीं बच पाएगा। तो इसी वजह से उसने मालिक को दो चार लाइनों में कुछ कविता कहकर सुनाई थी। तो उसके बाद क्या कार्रवाई हुई? उत्तर होगा कि जब माली पेड़ के नीचे दबे व्यक्ति को बताता है कि उसका मामला सेक्रेटरीट के सारे सेक्रेटरियों की मीटिंग में रखा जाएगा, तो उसी समय व्यक्ति के मुंह से एक कविता निकल जाती है और जिससे माली को ये पता चलता है कि ये जो पेड़ के नीचे दबा हुआ व्यक्ति है ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, ये तो एक कवि है। क्योंकि जब उस व्यक्ति को भी ये पता होता है कि ये मामला जो है इधर से उधर घूमेगा और वो शायद पेड़ के नीचे दबा ही मर जाएगा, तो इसी वजह से वो एक कविता माली को कहता है और उस कविता के थ्रू, चार ला-, लाइनों के थ्रू वो अपनी दुर्दशा को माली को बताता है। अब माली को पता लग जाता है कि ये तो एक कवि है और इसी वजह से अब वो क्या करता है कि वो इस कवि होने की बात को अपने ऊपर के लोगों को भी बताता है।
माली दफ्तर के सभी लोगों को बता देता है कि पेड़ के नीचे दबा हुआ व्यक्ति एक कवि है और जैसे ही ये खबर फैलती है वैसे ही व्यक्ति का जो मामला है, उसकी जो फाइल है, वो संस्कृति विभाग को भेज दी जाती है, क्योंकि अब सभी विभागों को अपना पल्ला झाड़ने का एक और मौका मिल जाता है। उन्हें लगता है कि ये तो कवि है, शायर है, पेड़ के नीचे दबा है, अब इसका मामला हम क्यों देखें, इसका मामला तो संस्कृति विभाग देखेगा और इसी वजह से उसकी जो फाइल है वो संस्कृति विभाग को भेज दी जाती है। संस्कृति विभाग में भी उस व्यक्ति के लिए कोई कार्यवाही नहीं की जाती, बल्कि कवि लोग उसके चारों ओर इकट्ठा होकर उसे कविताएँ सुनाने लगते हैं। किसी को भी उस व्यक्ति के दर्द और पीड़ा से कोई लेना देना नहीं होता, क्योंकि सभी लोगों को लगता है कि अब ये जो व्यक्ति दबा हुआ है ये कवि है, तो सभी लोग वहाँ पहुँच जाते हैं। जितने भी कवि होते हैं, जब उन्हें पता लगता है कि जामुन के पेड़ के नीचे एक व्यक्ति दबा है जो कवि है, तो बाकी कवि भी वहाँ पहुँच जाते हैं, वो सभी के सभी उसे कविताएँ सुनाते हैं। लेकिन कोई भी इस मामले की तह तक नहीं जाता कि जामुन के पेड़ को काट कर किसी भी तरीके से उस व्यक्ति को बाहर निकाला जाए और उसे तत्कालिक उपचार दिया जाए। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जामुन का पेड़ गिर जाने पर जब वहाँ दफ्तर के लोग इकट्ठा हुए तो उनकी क्या प्रतिक्रिया थी? तो उत्तर होगा कि जामुन का पेड़ गिर जाने पर जब वहाँ दफ्तर के लोग इकट्ठा हुए, जो कि सारे के सारे क्लर्क थे, वहाँ काम करते थे, तो उनकी जो प्रतिक्रिया थी वो बहुत ही अमानवीय थी। क्योंकि जब उन्होंने देखा कि जामुन का पेड़ गिर गया और उसके नीचे आदमी दबा है, तो उन्होंने उस आदमी के लिए तो कुछ भी नहीं कहा। उनकी सारी की सारी जो प्रतिक्रियाएं थी वो सिर्फ और सिर्फ जामुन के पेड़ को लेकर थी। रात के तूफान में सचिवालय के ऐलान में खड़ा जामुन का पेड़ गिर गया और एक आदमी उसके नीचे दब गया। जब खबर सुबह फैली तो उसके चारों तरफ उस दफ्तर के जो क्लर्क थे वो इकट्ठा हो गए। सुबह माली ने इसे देखा और क्लर्कों को सूचित किया। वे सभी इकट्ठा हुए और जामुन की यादों और संस्मरणों में गायब जामुन के पेड़ के गुणों को वो लोग कह रहे थे कि बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था और इसकी जामुन कितनी रसीली होती थी। लेकिन उनमें से कोई भी जामुन के नीचे दबे व्यक्ति के बारे में चिंता नहीं कर रहा था, क्योंकि कोई भी ये नहीं देख रहा था कि वो व्यक्ति जिंदा है या मर गया और उस व्यक्ति को कैसे निकाला जा सकता है। तो जामुन के पेड़ के नीचे दबे व्यक्ति के बारे में ना बातें कर कर, उसके बारे में ना संवेदना दिखाकर, उसके लिए ना जद्दोजहद कर कर सभी लोग जो है उस पेड़ के गुणगान कर रहे थे कि आहा, इसके जामुन कितनी रसीली होती थी, कितना खाते थे, कितना बड़ा पेड़ था, इसकी छाया कितनी होती थी, लोग इसकी छाया में बैठते थे और जामुन का आनंद लेते थे। तो इन सारी चीज़ों से हमें यही पता चलता है स्टूडेंट्स कि जो लोग हैं वो कितने अमानवीय हैं। लोगों का लोगों के प्रति ही कोई भी आज के टाइम में बिल्कुल भी कोई लगाव नहीं है और सभी लोग जो है सिर्फ और सिर्फ अपने स्वार्थ के कारण मरे हुए हैं और इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ अपना मतलब साधना आता है कि फ़ायदा कहाँ से होगा, जिससे फ़ायदा होगा उसी के गुणगान करते हैं। जामुन के पेड़ से इन्हें फ़ायदा था तो ये जामुन के पेड़ का गुणगान कर रहे थे।
उसके गिर जाने पर दुख दर्द व्यक्त कर रहे थे। नीचे दबे व्यक्ति से इनका कोई लेना देना नहीं था, उसको शायद ये जानते भी नहीं थे, इसलिए उस व्यक्ति की इन्हें कोई परवाह नहीं थी कि वो व्यक्ति अगर वहीं दबा रहा तो उसकी जान भी जा सकती है। तो इस वजह से हमें जब वहाँ खड़े लोगों ने प्रतिक्रिया दिखाई तो हमें यही पता लगा कि वहाँ खड़े जो लोग थे वो बहुत ही ज़्यादा संवेदन शून्य थे, उनके अंदर मानवता का कोई भी भाव नहीं था। तो स्टूडेंट उम्मीद है सभी आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.